Dear students, welcome to Gate Smashers. इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं वेरियस टेस्टिंग टाइप्स, और ये टाइप्स जो है ना गाइज, ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम, इवन आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी एग्जाम, इंटरव्यूज, कहीं पे भी आपको पूछ लेना, आपको ईच एंड एवरी पॉइंट जो है वो इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। और स्पेशली लास्ट मोमेंट पे अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो पूरी टेस्टिंग की कहानी जो है ना वो आपको इसी वीडियो से क्लियर हो जाएगी। और ये वीडियो में आपको जितने भी पॉइंट्स बता रहा हूं इनको नोट कर लेना। रीजन उसका ये है क्योंकि इस तरीके से कैटेगराइजेशन आपको एक वीडियो में कहीं भी नहीं मिलेगा। तो जितने भी छोटे छोटे पॉइंट्स आपको बता रहा हूं, ये सारे के सारे पॉइंट आपको बहुत हेल्पफुल करेंगे। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिया तो और डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करवा सकते हो, शेयर कर सकते हो, because subscribers बहुत जरूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहां पे मैंने जो ये टाइप सारी लिखी है ना, इनको मैंने सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कैटेगराइज किया है बेस्ड ऑन लेवल। तो जब भी आपको टेस्टिंग के बारे में पूछते हैं कि टेस्टिंग की टाइप्स क्या है, टेस्टिंग की कैटेगरी क्या है, ये वो, तो आपको सिंपली इसी वे में याद रखना है कि फोर लेवल्स हमारे पास होते हैं। हम फोर लेवल्स के बेसिस पे कैटेगराइज करते हैं टेस्टिंग की टाइप्स को। अब ये लेवल का मतलब क्या है? लेवल वन आप कह सकते हो या लोएस्ट लेवल आप कह सकते हो unit testing, लेवल टू में इंटीग्रेशन, लेवल थ्री में सिस्टम, लेवल फोर में रिग्रेशन। अब ये लेवल कहां से आ गए? लेवल एक्चुअल में क्या है, जो हमने एस डी एल सी का मॉडल किया है ना, एस डी एल सी के मॉडल में हमारे पास जो कोडिंग एंड डेवलपमेंट वाला जो फेज आता है, जिसमें कोडिंग हो रही है, डेवलपमेंट हो रही है, उस फेज में होती है आपकी unit testing. तो पहले ये होगा, उसके बाद हमारे पास जो टेस्टिंग का प्रॉपर फेज है उसमें आपकी integration testing as well as system testing होगी, और उसके बाद आपका लास्ट फेज कौन सा आ जाता है, मेंटेनेंस। तो उसमें आपका क्या होगा, रेग्रेशन। तो ये पॉइंट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको पहले नोट कर लेना। तो यानी सबसे पहले हम चलते हैं जी unit testing के ऊपर। तो unit testing कब कर रहे हैं? जब वो डेवलपमेंट फेज में है, जब वो कोडिंग फेज में है। तो भैया ये यूनिट का मतलब ही क्या है कि very small unit, very small module. आप किसी मॉड्यूल को, फंक्शन को, प्रोग्राम के कोड को आप क्या बोल सकते हो, यूनिट। स्मॉलेस्ट एलिमेंट आप बोल सकते हो सॉफ्टवेयर का यूनिट। तो जब आप एक एक यूनिट को टेस्ट कर रहे हो during the development phase, that will become the unit testing. यहां पे मैं एक और कैटेगराइज बता दूं कि कई बार ना आपको बहुत जगह पे मिल जाएगा इस तरीके से, इसके आगे भी फर्दर दो कैटेगरी बनाई होती है, white box testing and black box testing. लेकिन गाइज वो इसकी टाइप्स नहीं है, वो टेस्ट केसेस को डिजाइन करने की अप्रोचेज हैं। टेस्ट केस हम कैसे डिजाइन करते हैं, one way is black box, another way is white box. तो ब्लैक बॉक्स में बिना इंटरनल स्ट्रक्चर के जाने हम सिर्फ इनपुट देंगे, आउटपुट जो है वो चेक करेंगे। मतलब लेट से मेरे पास कार है, अब उस कार में मैंने सिंपल क्या करना है, कार को चला के देखा और बात खत्म। मैंने इंजन, टायर्स, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर पे फोकस नहीं करना। लेकिन व्हाइट बॉक्स में हम इंटरनल स्ट्रक्चर के बेसिस पे, कोडिंग के बेसिस पे हम उसको क्या करते हैं, जो टेस्ट केसेस है डिजाइन करते हैं। ऑल्दो हम उसको थोड़ा और डिटेल में देखेंगे, जस्ट आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूं। Then आ जाता है जी integration testing.
integration testing आपका होता है प्रॉपर टेस्टिंग फेज में। इंटीग्रेशन नाम से पता लग रहा है कि यूनिट जो था एक स्मॉल यूनिट है, उन यूनिट्स को जब हम कंबाइन करते हैं तो बन जाता है जी integration testing. अब आपके माइंड में आ सकता है कि सर जब हमने ऑलरेडी इंडिविजुअल यूनिट को टेस्ट कर लिया तो अब दो यूनिट को जोड़ने के बाद क्यों दोबारा से टेस्ट कर रहे हो, जब दोनों को अलग अलग टेस्ट कर ही लिया। तो भैया यहां पे जब हम दोनों को कंपेयर किया, जब हम उन दोनों को जोड़ा, मतलब यूनिट वन यूनिट टू को जब हमने इंटीग्रेट किया ना, इंटीग्रेट करने के बाद क्या वो प्रॉपरली इंटीग्रेट हुए हैं, या आप कह सकते हो मॉड्यूल वन मॉड्यूल टू को जब आपने इंटीग्रेट किया ना, क्या वो आपस में कंपैटिबल है, ये चीज भी आपको चेक करनी पड़ेगी। That is in the integration testing. और इसकी आगे आ जाती है four types, bang bang, top down, bottom up and mixed. Then हमारे पास आ जाता है जी सिस्टम टेस्टिंग। मतलब मैंने छोटे छोटे यूनिट्स को टेस्ट किया, फिर उनको कंबाइन करके मॉड्यूल्स को टेस्ट किया, लेकिन अभी तक पूरे सिस्टम को टेस्ट नहीं किया। जब आपका सॉफ्टवेयर अब बन गया, अब पूरे सॉफ्टवेयर को आप क्या कर रहे हो, पूरे सिस्टम को टेस्ट कर रहे हो। मतलब कहने का, पहले आपने लेट से अगर कार की बात करें, आपने इंजन को चेक किया, टायर्स को चेक किया, एक्सल को चेक किया, आपने उसका मतलब बॉडी पार्ट्स, इन सबको आपने चेक किया, फिर इंटीग्रेट करते जा रहे हो, आपने इंजन को सेटअप लगाया, फिर चेक किया, आपने टायर्स लगाए, व्हील बैलेंसिंग, ये सारा किया। अब जब कार मार्केट में आने से पहले पूरी कार बन चुकी है, पेंट, इंटीरियर वगैरह सब हो चुका है, अब आपको उसको प्रॉपर टेस्ट करना है। उसको रोड पे लाके लाओगे तो रोड पे लाके आप उसको टेस्ट करोगे, अलग अलग ड्राइवर से अलग अलग सिनेरियोज में उसको टेस्ट करोगे, वो आ जाती है जी सिस्टम टेस्टिंग। इसमें दो कैटेगराइजेशन आती है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। पहली कैटेगराइजेशन आती है बेस्ड ऑन कौन कर रहा है testing, who is doing the testing. उसमें आ जाती है तीन कैटेगरी, मतलब तीन टाइप्स कह सकते हो, alpha, beta and acceptance. Alpha जो डेवलपमेंट टीम है जिसने वो कार बनाई है या सॉफ्टवेयर बनाया है, अगर आप कार के पॉइंट ऑफ व्यू से ले रहे हो तो आपको इजीली याद हो जाएगा। तो जिसने वो कार बनाई है वो खुद एक्चुअल में क्या कर रहा है, टेस्ट कर रहा है पूरी कार को। बीटा फ्रेंडली कस्टमर चेक करेंगे, मतलब कहने का जैसे टोयोटा वालों ने कार बनाई तो वो फॉर एग्जांपल अपने जो फ्रेंडली कस्टमर्स हैं, let's say Toyota की अगर फोर्ड वालों के साथ बनती है जस्ट फॉर एग्जांपल, तो उन्होंने फोर्ड वालों को दे दी कि भैया एक बार इस कार को यूज करके देख लो, जो भी कमी पेशी है वो आप बता दो, जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं। Then acceptance, acceptance मतलब अब यूजर के हाथ में वो प्रोडक्ट दे दिया, कस्टमर के हाथ में दे दिया, अब कस्टमर उसको चेक करेगा और फिर डिसाइड करेगा whether should I accept it और नॉट। ये ये बेसिक कहानी जो है वो आप याद रखना। Then आ जाती है इसमें नॉन फंक्शनल, ये सारी फंक्शनल टेस्टिंग है, मतलब फंक्शन फंक्शन मतलब कि एक्चुअल में सिस्टम काम कैसे कर रहा है, उसके अंदर का जो पार्ट है उसको हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं। लेकिन जो परफॉर्मेंस या नॉन फंक्शनल टेस्टिंग है वो भी सिस्टम की टेस्टिंग का ही अलग कैटेगराइज है। तो इस कैटेगरी में हमारे पास क्या आता है, volume, load, stress, security, configuration, compatibility. मतलब हम इसमें उसकी वर्किंग काइंड ऑफ फंडा नहीं चेक कर रहे, हम उसके नॉन फंक्शनल आप कह सकते हो पैरामीटर्स को चेक कर रहे हैं। जैसे वेबसाइट लॉन्च कर दी, अब वेबसाइट लॉन्च करने के बाद जैसे मैंने उसको दे दिया कि यार एक बार में एक लाख बंदे अगर उसको यूज कर रहे हैं तो फिर क्या होगा, मतलब मैंने उसको लोड एक्स्ट्रा दे दिया, मैंने उसको ऊपर स्ट्रेस डाली, मैंने वॉल्यूम बढ़ा के देखा, मैंने इस तरीके से जब फंक्शनिंग यूज करूंगा तो कितना मेरा रिस्पॉन्स टाइम आया, क्या मेरी वेबसाइट अगर क्रैश हो गई तो उसको मैं कितने टाइम में रिकवर कर सकता हूं, सिक्योरिटी फीचर क्या है, ऐसा तो नहीं है कि आपका डेटा जो है वो हैक हो रहा है। तो ये सारे पॉइंट्स, इंस्टॉल कैसे करना है, इंस्टॉलेशन के टाइम में कोई बग वगैरह, तो ये सारे जो नॉन फंक्शनल पॉइंट्स है ना वो इस टेस्टिंग में आपके आ जाते हैं, that is called a performance testing या फिर नॉन फंक्शनल टेस्टिंग में आ जाते हैं। बाकी आपकी फंक्शनल्स के अंदर आती है। फाइनली हमारे पास लास्ट लेवल आप कह सकते हो, that is a regression testing, जो हम करते हैं मेंटेनेंस फेज में। मतलब प्रोडक्ट बना दिया, एक्सेप्ट कर लिया फॉर एग्जांपल कस्टमर ने, कस्टमर उस प्रोजेक्ट को यूज कर रहा है, अब प्रोजेक्ट को यूज करने के बाद क्या दस साल तक वो एज it is चलता रहेगा? नहीं, रेगुलर बेसिस पे आपको अब उसमें क्या चाहिए, अपग्रेडेशन चाहिए। आपको लग रहा है कि यार ये फीचर मैं अब नया लाना चाहता हूं, जैसे अपडेशंस आती है ना आपके मोबाइल पे, वेब एप्लीकेशंस पे आपको रेगुलरली क्या आता है, कुछ ना कुछ अपडेशंस आती रहती है, स्पेशली एंड्रॉइड में। तो वहां पे आपको जो अपग्रेडेशन बोल रहा है, तो आपने सिस्टम को अपग्रेड किया, अपग्रेड करने के बाद ऐसा तो नहीं है कि पुराने फीचर ही काम करना बंद करेंगे। तो ये upgradation whether it is useful और नॉट, क्या वो प्रॉपरली काम करेगा, तो वो रिग्रेशन टेस्टिंग में चेक करते हैं, आर्टिफिशियल एरर्स को सीड करके हम लोग चेक करते हैं। तो ये पॉइंट जितने भी आपको बताए हैं ना, ये ऊपर ऊपर के पॉइंट्स हैं जो आपको हेल्प करेंगे। एटलीस्ट आपको ये पता लग गया कि यार इनको कैटेगराइज हम कैसे करते हैं सारी टेस्टिंग के टाइप्स को, नहीं तो यही नहीं पता लगता। कुछ लोग कह देते हैं जी ब्लैक बॉक्स और व्हाइट बॉक्स, अरे भैया वो टेस्ट डिजाइन के केसेस हैं। यहाँ पे टेस्ट को डिजाइन करने के लिए जो हम डिफरेंट केसेस बनाते हैं किस वे से करते हैं वो यहाँ पे हम यूज करते हैं। तो वो सिर्फ यूनिट में ही नहीं, आप और जगह पे भी यूज कर सकते हो, तो वो एक अलग चीज है। लेकिन जो टेस्टिंग के टाइप्स है वो हम बेस्ड ऑन लेवल करते हैं। कब हम कर रहे हैं तो कोडिंग और टेस्टिंग में, कोडिंग फेज में ये कर रहे हैं, टेस्टिंग फेज में ये दोनों कर रहे हैं और मेंटेनेंस में ये कर रहे हैं। तो ये पॉइंट्स याद रखना, these points are more than sufficient. Thank you.